पंड़ जी क्या नाम आपका जी सीताराम नाम है सीताराम जी होली आने वाली है क्या कुछ बाननेता हैं और कैसे विदी विधान से होली का त्योहार मनाई जा सकता है जी सबसे पहले आते हैं होली क्यों मनाई जाती है होली भक्त पहला विश्नु भगवान के बड़े बग्त और उनके पिता जी अपने आपको भगवान मानते थे और छेत्र में भी अपने आपको पुझवाने के लिए सभी से कहते थे कि मैं ही आपका भगवान हूँ लेकिन उसके पुत्र ने अपने पिता की बात नहीं मानते हुए भक्त पहलाद भगवान विष्णू के बड़े भक्त हुए और अपने पिता की बात नहीं मानी तो हिरन्यकश्यत ने अपनी बेहन हुलिका के साथ मिल करके उसको मारने की यूजना बना ली एक दिन हुलिका जलती हुई चिता में अपने भतीजे को लेकर बैठ गई हुलिका को वरदान प्राप्त था कि अगनी में नहीं जलेगी ब्रह्मागी से वरदान प्राप्त हुआ था लेकिन भगवान की इच्छा से भगवान की माया से होली का जल गई और भक्त पहला बच गया बुराई पर अच्छाई की जीत हुई इसलिए हम तब से होली मनाते हैं जी कैसे मनाते हैं अपने अपने लोकाचार के अनुसार हमारी माताएं ब्रत रख्टी हैं जब तक होलीका पूजन नहीं कर ले जब तक ब्रक्त रखती है और जल भी ग्रह नहीं करती है होलीका पूजन करती है अपने घर से एक लोगे में जल, आठा, हल्दी, नीठा और धन की बालियां गेहूं की बालियां ले जाते हैं, जोगी बालियां ले जाते हैं, कलावा ले जा करके और कच्चा सूथ, होलीका के चारों तरफ तीन परिक्रिमा लगा करके कच्चा सूथ लपेटती हैं तीन परिक्रमा करती हैं साथ परिक्रमा करती हैं अपनी इच्छाओं से अपनी मनों कामना के अनुस्तार करती हैं क्या कुछ सुब महूरत हैं इसके जी सुब महूरत होली का हर वर्स पालकुन मह की पोड़ मासी तिथी को आता है अब इसमें सुब महूरत ये है सुबह 11 बजे से होली का पूजन शुरू होने वाला है लेकिन होली का दहन अब जी बार रात्री को 11 बजकर 17 मनद से लेकर के 12 बजकर 27 मनद तक चलेगा और 24 मार्च को होली का मनाई जानी है